Hello everyone, welcome to Vidyashri Academy. I hope you are doing well. आज हम पढ़ने वाले हैं विगत परीक्षाओं में पूछे गए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन है, सभी जीव यौगिकों का अनिवार्य मूल तत्व क्या है? तो वो है कार्बन। जितने भी जीव हैं तो उन सबका शरीर कार्बन से मिलके ही बना हुआ होता है। सेकंड क्वेश्चन है, मार्श गैस क्या है? तो दलदल में पाई जाती है मार्श गैस, ये होती है मीथेन गैस या इसी को कहा जाता है सी एच फोर। याद रखिएगा, ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, बहुत सारे एग्जाम में पूछा पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नहीं चिपकने वाला खाना बनाने के बर्तनों में कौन सा लेप चढ़ाया जाता है? तो वो है टेफ्लॉन। टेफ्लॉन जो रहता है वो जो बर्तनों में चढ़ाया जाता है और वो चिपकता नहीं है। ऊन तंतु का विकल्प क्या है? तो जो नायलॉन 76 है, नायलॉन 66 है, वो क्या है? ऊन तंतु का विकल्प है। न्यूनतम ज्वलनशील रेशा कौन सा है? टेरिलीन जो है वो न्यूनतम ज्वलनशील रेशा होता है। पीवीसी किसके बहुलीकरण के द्वारा बनता है? तो पीवीसी पॉलीविनाइल, जो विनाइल क्लोराइड रहता है, विनाइल क्लोराइड के बहुलीकरण से पीवीसी का निर्माण होता है। पीवीसी का फुल फॉर्म भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, ये होता है polyvinyl chloride. Bullet bullet proof पदार्थ बनाने के लिए प्रायः किस प्रकार के बहुलक बहुलकों या पॉलीमर्स का यूज़ किया जाता है? तो वो होते हैं थर्मोप्लास्टिक, पॉलीकार्बोनेट, लैमिनेटेड वाटर, इनका यूज़ किया जाता है। प्राकृतिक रबर किसका बहुलक है? तो प्राकृतिक रबर आइसोप्रीन का बहुलक होता है। रबर का जो वल्कनाइजेशन होता है उसमें क्या मिलाया जाता है? तो जो रबर का वल्कनाइजेशन होता है उसमें सल्फर मिलाया जाता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ चुका है। कागज़ किससे बनता है? तो पौधे के सेल्यूलोज से कागज़ बनता है। सूक्ष्म जीवों के द्वारा जो ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं उससे अल्कोहल बनाने की प्रोसेस क्या कहलाती है? किण्वन, या इसी को बोला जाता है फर्मेंटेशन। याद रखिएगा, फर्मेंटेशन की प्रोसेस के द्वारा अल्कोहल बनाया जाता है। दूध से दही में स्पंदित करने वाला जो एंजाइम होता है वो कौन सा होता है? रेनिन। रेनिन की हेल्प से ही दूध से दही बनता है। और इसमें आपने लैक्टोबैसिलस का नाम सुना होगा। लैक्टोबैसिलस वो बैक्टीरिया होता है जो ये दूध से दही के ट्रांसफ़र, मतलब दूध से दही बनने की प्रोसेस में मदद करता है। शर्करा के किण्वन से प्राप्त होता है। जब जो शुगर होती है तो जब शुगर का क्या होता है, फर्मेंटेशन होता है तो एथेनॉल बनता है, याद रखिएगा। हाइड्रोकार्बन का प्राकृतिक स्रोत क्या है? तो जो जीव बाहर होते हैं वो हाइड्रोकार्बन का प्राकृतिक स्रोत होते हैं। पेट्रोलियम क्या है? तो जो हाइड्रोकार्बन होते हैं तो हाइड्रोकार्बन से ही पेट्रोलियम पदार्थ बनते हैं।
जो प्राकृतिक गैस होती है उसमें मीथेन कितने परसेंट होती है? तो 90 परसेंट मीथेन होती है। कौन सी गैस है जो फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए यूज़ की जाती है? आपने देखा होगा कि जो आर्टिफिशियली फ्रूट्स को पकाया जाता है तो जो इथिलीन होती है, इथिलीन के माध्यम से ही क्या किया जाता है, इनको पकाया जाता है फलों को। कास्ट स्प्रिट, कास्ट स्प्रिट किसे कहा जाता है? जो मेथिल अल्कोहल होता है, तो मेथिल अल्कोहल को, मेथिल अल्कोहल को ही क्या कहा जाता है? कास्ट स्प्रिट कहा जाता है। फॉर्मेलिन एक जलीय विलयन है, तो मेथेनॉल और फॉर्मेल्डिहाइड का जो मिश्रण होता है वो फॉर्मेलिन, फॉर्मेलिन एक जलीय विलयन है। तो उसमें क्या क्या होता है? मेथेनॉल होता है और फॉर्मेल्डिहाइड होता है। फॉर्मेलिन आपने देखा होगा जो, जो ऑर्गेनिजम्स रहते हैं या जो जीव जंतु रहते हैं उसको फॉर्मेलिन के अंतर्गत रखा जाता है ताकि उसमें कोई सड़न ना हो और उसमें स्मेल ना आए। नेफ्थलीन का मुख्य स्रोत कौन सा है? तो नेफ्थलीन का मुख्य स्रोत कोलतार है। एमोनेल, एमोनेल क्या मिश्रण होता है? तो ये एल्यूमिनियम पाउडर और अमोनियम नाइट्रेट का विस्फोटक बनाने वाला मिश्रण होता है। बारूद में क्या क्या होता है, ये क्वेश्चन भी पूछा गया है। तो बारूद में होता है सल्फर, चारकोल और पोटेशियम नाइट्रेट। याद रखिएगा सल्फर, चारकोल और पोटेशियम नाइट्रेट का मिश्रण करके ही वायु बनाया जाता है। एस्पिरिन का साधारण नाम क्या है? तो जो एसेटल सैलिसिलिक अम्ल होता है, एसेटल सैलिसिलिक अम्ल को ही एस्पिरिन कहा जाता है। कार्बोहाइड्रेट का मुख्य कार्य क्या होता है? जो कार्बोहाइड्रेट रहता है जैसे C six H twelve O six, ये ग्लूकोज का फॉर्मूला है। तो ग्लूकोज भी एक कार्बोहाइड्रेट है। तो कार्बोहाइड्रेट शरीर को क्या करता है? एनर्जी प्रोवाइड करने का काम करता है। आपने पढ़ा होगा कि ग्लूकोज होता है, जैसे फ्रक्टोज होता है, लैक्टोज होता है, ये अलग-अलग प्रकार की शुगर पाई जाती है इनमें। और मोनोमर जैसे आपने पढ़ा होगा कि कार्बोहाइड्रेट में भी जो मोनोहाइड्रेट होते हैं, डाईहाइड्रो डाइसैकेराइड होते हैं, मोनोसैकेराइड, डाइसैकेराइड, ओलिगोसैकेराइड और पॉलीसैकेराइड। जो कार्बोहाइड्रेट का मुख्य स्रोत क्या क्या होते हैं? तो आलू, गन्ना, चुकंदर, चावल, गेहूं, जौ, मक्का, ये सब क्या है? कार्बोहाइड्रेट के ही स्रोत हैं। गाय के दूध में पीलेपन का प्रमुख कारण क्या होता है? गाय के दूध में कैरोटीन पाया जाता है, ये एक प्रकार का प्रोटीन है, इसी के कारण जो गाय का दूध होता है वो पीले रंग का होता है। बेंजीन के कारण किस रोग के होने की संभावना होती है? तो बेंजीन, बेंजीन का सूत्र क्या होता है? सी सिक्स एच सिक्स। तो बेंजीन के कारण है कैंसर रोग हो सकता है। कैंसर रोग की स्टडी, कैंसर रोग के लिए कौन सा जीन उत्तरदायी होता है? तो वो होता है ऑन्कोजीन, याद रखिएगा। और कैंसर बेसिकली जो सेल होती हैं उनमें जब अनियमित वृद्धि होने लगती है तो कैंसर का रूप ले लेती है।
इटाई इटाई रोग किसके कारण होता है? तो इटाई इटाई रोग कैडमियम के कारण होता है। बैकेलाइट के निर्माण के लिए प्लास्टिक इंडस्ट्री में क्या यूज़ किया जाता है? तो जो फिनॉल होता है, फिनॉल का यूज़ बैकेलाइट के प्रोडक्शन में किया जाता है। चीनी के उत्पादन में उत्पादोदन मोलेसेस किस पदार्थ का बना होता है? तो अल्कोहल का बना होता है। जो प्लास्टिक बोतल या बाल्टी बनती हैं तो वो सब पीवीसी से बनती हैं। बहुत अधिक पकाना, बहुत अधिक पकाना और खाद्य तेलों को बार बार यूज़ करने पर अत्यधिक अवांछनीय होता है। वो क्यों होता है? क्योंकि उससे कार्सिनोजेनिक सब्सटेंस पैदा हो जाते हैं। जैसे कि आपने होटल्स में देखा होगा, जो ऑयल होता है, मान लीजिए एक बार जो कढ़ाई में तेल रखा है उसमें से समोसे फ्राई हुए, तो आपको क्या लगता है उसमें इतना अधिक अमाउंट में ऑयल रहता है, क्या उसको दोबारा यूज़ नहीं किया जा सकता? तो उसको दोबारा नहीं, कई बार यूज़ किया जाता है और इसी के कारण जो तेल एक बार यूज़ करते हैं फिर से पुनः उसको बार बार यूज़ करने से उसमें कार्सो कार्सिनोजेनिक सब्सटेंस आ जाते हैं जो कि कैंसर जैसे रोगों को उत्पन्न कर सकते हैं। इसलिए बहुत ही हानिकारक है। आप अपनी डेली लाइफ में भी याद रखिए कि आपको जितना ऑयल नेसेसरी है आप उतना ही लें और फिर अगर बार बार उसी ऑयल का यूज़ ना करें। रियोन बनाया जाता है तो रियोन किससे बनाया जाता है? सेल्यूलोज से बनाया जाता है। मच्छर भगाने वाली दवाइयाँ सक्रिय रसायन क्या है? एलिथ्रीन। याद रखिए जगह जो एलिथ्रीन होता है वो मच्छर भगाने के लिए एक रासायनिक सब्सटेंस होता है। हाइड्रोक्सी समूह वाला ऑर्गेनिक अम्ल है तो जो बेंजोइक अम्ल है वो हाइड्रोक्सी समूह वाला ऑर्गेनिक अम्ल है। नाखून पालिश परिमार्जन में क्या होता है? तो एसीटोन होता है। जो नाखून पालिश को जो रिमूवर होता है, जो नेल पेंट रिमूवर होता है, कुल मिला के यही पूछना चाह रहे हैं, उसमें क्या होता है? उसमें एसीटोन होता है। हाइड्रोकार्बन का प्राकृतिक स्रोत, ये क्वेश्चन पढ़ चुके हैं। जीभ बाहर है। रबर आसानी से घुल जाती है तो रबर जो है वो बेंजीन में इजीली डिसॉल्व हो जाती है। वह औषधि कौन सी है जो दुश्चिंता को कम शांति प्रदान करती है? तो वो प्रशांतक कहलाते हैं। जैसे कुछ सिर दर्द है या फिर कोई इस कोई बॉडी में पेन हो रहा है तो इसका यूज़ किया जाता है। वाणिज्य में टेरिलीन का प्रयोग कहाँ किस रूप में करते हैं? तो कृत्रिम रेशे के रूप में करते हैं। नायलॉन का आविष्कार किसने किया था? तो ये वेलिश एच कराथारस, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको छोड़ सकते हैं। ग्लूकोज के जल अपघटन से बनता है तो ग्लूकोज और फ्रक्टोज बनता है। जैव पदार्थों के शवलेपन में किस रसायन का you, use किया जाता है? तो जल में फॉर्मेल्डिहाइड का यूज़ किया जाता है। मोमबत्ती बनाने में रासायनिक दृष्टि से एलिफेटिक और सुगंधित हाइड्रोकार्बन का यूज़ किया जाता है। भोपाल गैस त्रासदी, भोपाल गैस त्रासदी में कौन सी गैस का रिसाव हुआ था? तो वो थी मिथाइल आइसोसाइनाइड, इसको भी याद रखिएगा। तो ये कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न थे, इसको आप ध्यान से पढ़िएगा, रिवाइज करिएगा। आई होप आपको ये क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे। ये केमिस्ट्री के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है जो पूछे गए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।